Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS application development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने JSON file में से डेटा को फेच करना है और ये जो JSON file है ये किसी web server के ऊपर हमने प्लेस की है और इस डेटा को हम TableView के अंदर जो है वो डिस्प्ले करवाएंगे। इससे पहले जितनी भी वीडियोस मैं इस टॉपिक के रिलेटेड इस चैनल के ऊपर अपलोड कर चुका हूं, अगर वो वाली वीडियोस आपने फॉलो नहीं की तो वो वाली वीडियो भी आप जो है वॉच कर लें। मगर इस वीडियो के अंदर एक नया कंसेप्ट जो है वो आपको देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी मोस्टली एप्लीकेशंस के अंदर जो है वो इस तरीके की जो फंक्शनैलिटी है वो एम्बेड की जाती है। तो चलिए, मेरे पास सिमुलेटर के अंदर एक लाइव रनिंग एग्जांपल है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने एक ऐसी एप्लीकेशन का जो डिज़ाइन है वो यहाँ पे रेडी करके रखा हुआ है, ताकि बिगनर लेवल पे हर एक, अ, डेवलपर, प्रोग्रामर या कोई iOS development सीख रहा है वो भी जो है वो यहाँ पे इसको जो है वो, अ, अंडरस्टैंड कर पाए। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं ऊपर मैंने, अ, नेविगेशन कंट्रोलर की हेल्प के साथ जो टाइटल दिया है वो है कंट्रीज़ नेम, और नीचे 1 से लेके, अ, 18 तक जो कंट्रीज़ के नेम्स हैं उनको मैंने TableView के अंदर जो है वो as a scrolling list of items की फॉर्म के अंदर जो है वो डिस्प्ले करवाया हुआ है। तो ये सारा डेटा बेसिकली ये डायनामिक डेटा है जो कि मैंने फेच किया है, अ, JSON file से, और आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से हमने एक web server के ऊपर जो JSON file है वो प्लेस की हुई है और इस JSON file के अंदर, अ, किस तरीके से हमने डेटा को जो है वो फॉर्मेट करके रखा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के जो नेम्स हैं वो मैंने, अ, JSON file के थ्रू जो है वो यहाँ पे, अ, अ, क्रिएट करके एक web server के ऊपर जो है वो प्लेस किए हैं, और इसी लिंक को मैं अपने coding के अंदर जो है वो यूज़ कर रहा हूँ ताकि मैं डेटा को जो है वो, अ, अपनी iOS application के थ्रू जो है वो असेस कर पाऊँ और इसे बाद में डिकोड कर पाऊँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने उसको डिकोड किया है अपनी स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंगली। यहाँ पे मैंने सेम जिस तरीके की मेरी JSON file के अंदर डेटा है उसी वे के साथ मैंने उसको कन्वर्ट करने के लिए डेटा को, ताकि मैं उसे iOS application के अंदर यूज़ कर पाऊँ, मैंने एक यहाँ पे स्ट्रक्चर क्रिएट करके रखी हुई है। तो चलिए, ये तो थी हमारी आज की एग्जाम्पल किस तरीके से वर्क करती है।
अब मेरे पास यहाँ पे थोड़ी बहुत टर्म्स हैं थ्योरी के रिलेटेड जो कि आपके लिए फिर से जानना काफ़ी इम्पोर्टेंट है। जो हमारे पुराने Members हैं इस चैनल के, उनको एक बार फिर से मैं बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में रिवाइज़ करवा देता हूँ। और जो नए Members हैं वो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अब मैं आपको लाइन बाय लाइन थोड़ी सी जो थ्योरी के रिलेटेड इंफॉर्मेशन है जो कि इस एग्जाम्पल के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट है आपके लिए जानना, ताकि आप गूगल पे इस टॉपिक के रिलेटेड जो टर्म्स हैं उनके जो सर्चिंग है वो खुद से भी कर पाएँ। तो सबसे पहला जो है वो है जेसन। तो ये बेसिकली जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट नोटेशन इसकी फुल फॉर्म है और ये काफ़ी लाइट वेट फॉर्मेट है जिसके थ्रू हम जो डेटा है web server पे स्टोर करवा सकते हैं। और इसको जब भी हमें ट्रांसपोर्ट करने की ज़रूरत पड़ती है डेटा को इंटरनेट के थ्रू किसी एप्लीकेशन में रिक्वायर्ड होता है डेटा, तो हम जेसन फॉर्मेट ही जो है वो यूज़ करते हैं। और यहाँ पे अगला जो टर्म है वो है Codable. तो ये बेसिकली एक प्रोटोकॉल है जिसकी हेल्प के साथ आप जेसन डेटा को स्ट्रक्चर में कन्वर्ट कर सकते हैं और Swift की जो स्ट्रक्चर है उसके डेटा को अगर आप web server को भेजना चाहते हैं तो उसे जेसन फॉर्मेट में भेज सकते हैं। जो कन्वर्जन का काम है वो Codable करता है। <clears throat> और यहाँ पे एक टिप दी हुई है कि आपके जो जेसन के अंदर जो कीज़ के जो नेम्स हैं, यहाँ पे जैसे मैंने कंट्री नेम लिखा है, तो आप कोशिश कीजिए <clears throat> कि सेम नेम जो है वो स्ट्रक्चर के अंदर जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनका नेम जो है वो सेम हो। इससे होगा क्या, इससे जो कन्वर्जन है वो काफ़ी इजी हो जाएगी, नहीं तो आपको coding कीज़ वगैरह जो है वो यूज़ करनी पड़ेंगी। तो अगला जो है हमने डेटा को किस तरीके से फेच करवा करवाया है इस एप्लीकेशन के अंदर, चाहे वो जेसन की फ़ाइल हो चाहे वो Web API हो, तो हमने URLSession को जो है वो यूज़ किया है। आगे टर्म आती है कंप्लीशन हैंडलर। तो ये बेसिकली Swift के अंदर एक ऐसा फंक्शन है जिसको हम फीडबैक फंक्शन कह सकते हैं। इसको हम कोई भी टास्क असाइन कर सकते हैं और ये फंक्शन जब अपनी टास्क को कंप्लीट कर लेता है तो जो भी मेथड इसको कॉल करता है वो उसे ये वाला कंप्लीशन हैंडलर फीडबैक दे के बताता है कि मैंने जो टास्क आपने असाइन की थी वो मैंने कंप्लीट कर दी है। फ़ायदा इसका ये है कि आप एप्लीकेशन में कोई अगर डेटा को डाउनलोड वाली टास्क परफॉर्म करवाने के लिए दे रहे हैं तो आप कंप्लीशन हैंडलर का यूज़ कर सकते हैं ताकि जब तक आपका डेटा डाउनलोड हो तब तक आप एप्लीकेशन के अंदर जो अदर प्रोसेसिंग है वो कर पाएँ। स्ट्रक्चर तो आपको पता ही है, ये एक तरह का टाइप ही है, डेटा टाइप कह सकते हो, user defined data type Swift Swift के अंदर, जिसकी हेल्प के साथ आप प्रॉपर्टीज़ बिहेवियर को इनकैप्सुलेट कर सकते हैं।
आगे है Application Transport Security. तो ये एप्पल की तरफ से प्रोवाइड किया गया एक फीचर है जिससे हम अनसिक्योर्ड HTTP connections जो हैं वो, आ, ये जो है ब्लॉक करता है और हमें केवल अलाउ करता है HTTP secure connections. तो ATS की, अ, ज़रूरत हमें कॉन्फ़िगर करने की इस एप्लीकेशन में इसलिए पड़ेगी क्योंकि हमने जो लिंक यहाँ पे यूज़ किया है वो बेसिकली है, अ, अनसिक्योर। जो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि मेरे पास सिक्योर्ड web server नहीं था इसलिए मैंने अनसिक्योर्ड पे ही इसको अपलोड कर दिया। इसलिए मुझे ATS में एक ऐसी कॉन्फ़िगरेशन करनी पड़ेगी जिससे आपको जो एप्लीकेशन में डेटा फेच करने में कोई प्रॉब्लम ना आए। और अगली बात करते हैं UI TableView की। तो जब भी आपको एप्लीकेशन में आप चाहते हैं कि डेटा को आप as a scrolling list of items की फॉर्म के अंदर इस तरीके से डिस्प्ले करवाएं तो उसके लिए आपको क्या ज़रूरत पड़ेगी, UI TableView की। तो ये iOS के अंदर एक बिल्ट इन क्लास है जिसको ईजिली आप यूज़ कर सकते हैं। और TableView को मैनेज कौन करता है, TableView controller, जो कि हमारी क्लास है UI TableView controller class. तो ऐसा भी आप कह सकते हैं कि जो UI TableView controller है ये सुपर क्लास है इस UI TableView की। तो चलिए फ्रेंड्स, ये थ्योरी के रिलेटेड थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मैं हर, अ, जितनी भी एग्जांपल्स क्रिएट करता हूँ सभी में थोड़ा सा बताता हूँ ताकि, अ, जो भी, अ, यूज़र्स हैं, Members हैं इस चैनल के, वो अपने लेवल पे भी जो है वो इन टॉपिक्स के बारे में जो है वो सर्च कर पाएँ गूगल के ऊपर, ताकि उनकी जो नॉलेज है वो इस वीडियो से ज़्यादा इन्हांस हो। तो चलिए, ये तो थी थ्योरी के रिलेटेड इंफॉर्मेशन। अब हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि कितना आसान है इस एप्लीकेशन को डेवलप करना। तो फ्रेंड्स, उसके लिए मैं इस प्रोजेक्ट को स्टॉप कर देता हूँ। पूरे प्रोजेक्ट को हम क्लोज़ कर देते हैं क्योंकि हम जो इम्प्लीमेंटेशन है वो XCode के अंदर बिल्कुल बिगिनिंग से जो है वो शुरू करेंगे। यहाँ पे फाइल न्यू, अब हमने प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करना है, सिंगल व्यू एप्लीकेशन डेवलप करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। प्रोडक्ट नेम के अंदर आज की एग्जांपल का कोई भी नेम आप यहाँ पे लिख सकते हैं। मैं अपने अकॉर्डिंगली एक नेम जो है वो यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ। बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है और जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे coding के लिए वो है Swift. और नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब आपने अपने लैपटॉप के अंदर यहाँ पे भी आपको अच्छा लगे वहाँ पे आप एक फ़ोल्डर क्रिएट कर सकते हैं ताकि आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है उस पर्टिकुलर फोल्डर में जो है वो सेव हो पाए। Data from JSON in TableView. इस तरीके से एक फोल्डर क्रिएट कर रहा हूँ और इसके अंदर पूरे का पूरा प्रोजेक्ट क्रिएट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरा जो प्रोजेक्ट है वो क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो Swift का वर्जन है वो मेरे पास है 5, और अगर बात करें XCode की तो यहाँ पे है 10.2.1। अगर आपके पास इससे भी हायर वर्जन है तब भी आप इस एग्जांपल को इसी वे के साथ जो है वो ईजिली डेवलप कर पाएंगे। और जो मेरे पास लैपटॉप है ये मैकबुक एयर। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली programming के रिलेटेड जो video ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको programming सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इनकेस कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें डायरेक्टली यूट्यूब की वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें ईमेल भी भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे जितनी जल्दी हो सके आपकी क्वेरी का जो रिस्पॉन्स है वो आप तक पहुंचा पाएँ। तो मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर चलते हैं और पहले ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है वो इसका रेडी करेंगे। तो उसके लिए हमें इस ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे सर्च करना पड़ेगा टेबल, और इस TableView को हमने ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इस कैनवस के ऊपर। अब मैं चाहता हूँ पहले मैं अपनी एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ ताकि साथ में साथ आपको जो रेफरेंस है वो यहाँ पे मिल पाए। तो यहाँ पे जो मैं चाहता हूँ कि टेबल है ये मेरे मोबाइल की पूरी की पूरी जो फ्री स्पेस है उसको कवर अप कर पाए, तो उसके लिए मुझे इस TableView के ऊपर जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो अप्लाई करने पड़ेंगे। तो मैं यहाँ पे कंस्ट्रेंट्स अप्लाई करता हूँ और आपने फोर कॉर्नर्स पे जो ज़ीरो ज़ीरो है वो इस तरीके से टाइप करना है और इन फोर कंस्ट्रेंट्स को ऐड करना है इस TableView के ऊपर। अब आप देख सकते हैं किस तरीके से TableView ने पूरी की पूरी जो फ्री स्पेस है वो कवर अप कर ली है। अब मैं एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर चलता हूँ और इस TableView की एक प्रॉपर्टी है प्रोटोटाइप सेल्स, इसको आपने करना है वन। अब आपने साइज़ इंस्पेक्टर के अंदर जाना है और इसकी जो रो की हाइट है वो आप अपने अकॉर्डिंगली कर सकते हैं। मैं यहाँ पे 80 ले रहा हूँ। अब आपने TableView को एक्सपेंड करना है और इस TableView सेल को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे भी जो रो की हाइट है वो आपने प्रोवाइड करनी है 80। एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद इसका जो स्टाइल है वो आपने करना है बेसिक, क्योंकि बेसिक स्टाइल के अंदर हमें बाय डिफ़ॉल्ट एक टेक्स्ट लेबल जो है वो मिलता है। तो ये जो एग्जांपल है ये बिगिनर लेवल की एग्जांपल है, इसको मैं TableView को कस्टमाइज़ नहीं करूँगा। नेक्स्ट आने वाली वीडियो में मैं आपको कस्टम TableView के अंदर डेटा किस तरीके से इनकॉर्पोरेट करते हैं वो भी बताऊंगा। तो अभी के लिए स्टाइल आपने लेना है बेसिक, और जो आइडेंटिफायर है वो आप नेम कोई भी ले सकते हैं। बस जब coding के अंदर इसकी रिक्वायरमेंट होगी तब जो नेम यहाँ पे आइडेंटिफायर का यूज़ किया होगा वही सेम नेम आपको coding के अंदर जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। अब हमने इस TableView के जो डेलीगेट एंड डेटा सोर्स हैं वो दोनों कॉन्फ़िगर करने हैं। तो उनको कॉन्फ़िगर करने के लिए आपको TableView को सिलेक्ट करना है, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करके इसे इस तरीके से डॉट के ऊपर ड्रॉप करना है और सबसे पहले डेटा सोर्स और फिर से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ पे डेलीगेट। तो डेलीगेट एंड डेटा सोर्स हमने कॉन्फ़िगर यहाँ पे कर दिए हैं। और अब जो नेक्स्ट हमारा आ, काम है वो है हमने इस JSON file में से डेटा को अपनी एप्लीकेशन के अंदर लेके आना है। तो उसके लिए हमें इस जेसन को स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले अपनी एप्लीकेशन के अंदर एक स्ट्रक्चर जो है वो क्रिएट करते हैं और यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ न्यू फाइल। और ये किस टाइप की फ़ाइल होगी, Swift फाइल होगी। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपने फ़ाइल का नेम देना है कंट्री लिस्ट और इसको क्रिएट करना है। और यहाँ पे एक स्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे हम, तो उसके लिए यहाँ पे coding करते हैं कंट्री लिस्ट। क्योंकि हमने JSON डेटा को इस स्ट्रक्चर में कन्वर्ट करना है तो इसलिए हम साथ में Codable जो प्रोटोकॉल है उसको यूज़ करेंगे। coding कीज़ की हमें ज़रूरत ना पड़े इसलिए हम जो सेम नेम यहाँ पे हमने की के लिए लिया है कंट्री नेम, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और इसी नेम को मैं यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ के लिए जो है वो यूज़ करूँगा। चलिए, तो किस टाइप की ये प्रॉपर्टी है, ये स्ट्रिंग टाइप की प्रॉपर्टी है, वो हमें इस डेटा से पता लग ही रहा है। दोनों डबल कोट के अंदर जो है वो इनकॉर्पोरेट की गई हैं। तो हमारी स्ट्रक्चर जो है वो यहाँ पे बन चुकी है। इसको मैं सेव करता हूँ एक बार और फिर से व्यू कंट्रोलर के अंदर चलते हैं और यहाँ पे बाकी अपनी coding है वो करेंगे। तो उससे पहले इस TableView का एक आईबी आउटलेट जो है वो क्रिएट कर देते हैं, क्योंकि जब भी हमें TableView के अंदर कुछ चेंजेस करनी पड़ेंगी तो वो हमें आईबी आउटलेट के थ्रू ही करना पड़ेगा। तो आईबी आउटलेट क्रिएट करने के लिए मैं अपना जो फेवरेट मेथड है असिस्टेंट एडिटर उसी को यूज़ करूँगा। तो मेरे माउस का कर्सर देखिए, यहाँ पे क्लिक करेंगे, साइड वाले पैनल्स को हाइड करते हैं ताकि क्लियरली आप देख पाएँ। और बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे जो क्लास ओपन हुई है वो है व्यू कंट्रोलर, और इसी में हमने इस TableView का आईबी आउटलेट जो है वो क्रिएट करना है। तो TableView को सिलेक्ट करते हैं, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। यहाँ पे आईबी आउटलेट का जो नेम है वो आप अपने अकॉर्डिंगली जो है वो रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इस तरीके से क्रिएट कर दिया है मैंने आई बी आउटलेट। फिर से स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलते हैं, साइड वाले पैनल को अनहाइड करते हैं, इसको एक बार सेव करते हैं और व्यू कंट्रोलर के अंदर चलते हैं और यहाँ पे मैं इसको अब coding की तरफ जो है वो जाऊँगा। तो सबसे पहले यहाँ पे एक एरे क्रिएट करते हैं कंट्री डेटा नाम की, और किस टाइप की एरे होगी, कंट्री लिस्ट टाइप की एरे होगी जिसकी हमने स्ट्रक्चर क्रिएट की थी। इसको अभी के लिए ब्लैंक ही रहने देते हैं और अब मैं इस कमेंट वाली लाइन को यहाँ से डिलीट कर देता हूँ ताकि कम्प्लेक्सिटी जो है वो कम हो पाए। अब हमने सेपरेटली यहाँ पे एक फंक्शन जो है वो क्रिएट करना है ताकि डेटा को हम JSON file में से जो है फेच कर पाएँ। अब हम यहाँ पे लेंगे let URL equal to URL और यहाँ पे इसको स्ट्रिंग पास करेंगे। स्ट्रिंग में हम पास करेंगे इस जहाँ पे मेरी JSON file पड़ी हुई है, इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं जो ये वाली JSON file है ये सर्वर के ऊपर पड़ी रहने दूंगा ताकि आप इस एग्जांपल की जो प्रैक्टिस है वो इसी लिंक के थ्रू जो है वो कर पाएँ। अब हम यहाँ पे एक डेटा टास्क नाम का जो ऑब्जेक्ट है वो क्रिएट करेंगे URLSession के थ्रू, शेयर्ड यहाँ पे इंस्टांस और डेटा टास्क यहाँ पे क्रिएट करेंगे, विद में URL पास करेंगे और उसे फोर्सली अनरैप करेंगे और यहाँ पे कंप्लीशन हैंडलर के अंदर हमने आ, जो बाकी अपना कोड है वो लिखना है। चलिए अब हमने गार्ड स्टेटमेंट यूज़ करनी है, guard let data equal to data. तो जो डेटा हमें URL से मिला है उसको हमने एक बार कंफर्म करना है, क्या वो प्रॉपरली डेटा है या फिर हमें कोई एरर अकड़ हुई है। अगर कोई एरर अकर अकड़ हुई है तो हम एल्स में चले जाएंगे और यहाँ पे हम प्रिंट करवाएंगे आउटपुट विंडो के अंदर। तो गार्ड स्टेटमेंट इसीलिए यूज़ होती है ताकि अगर कोई प्रॉब्लम आए तो हमारी जो प्रोसेसिंग है वहीं पे रुक जाए और हमें पता चल पाए कि जो प्रॉब्लम है उस पर्टिकुलर लोकेशन पे जो है वो आ चुकी है, और अगर नहीं आई तो हमें आगे बढ़ने की ये जो गार्ड स्टेटमेंट है वो इजाज़त देता है। अब हमने यहाँ पे एक एरे क्रिएट करनी है, लिस्ट सी लिस्ट कहने का मतलब कंट्री लिस्ट, और यहाँ पे किस टाइप की होगी, कंट्री लिस्ट टाइप की होगी। अभी के लिए इसको हम ब्लैंक जो है वो क्रिएट करेंगे। चलिए अब हमने जहाँ पे आपका जो कंप्लीशन हैंडलर इस तरीके से कंप्लीट हो रहा है उसके बाद राउंड ब्रैकेट के बाद आपने डेटा टास्क को क्या करना है, रिज्यूम करना है।
अब हम यहाँ पे डू स्टेटमेंट यूज़ करेंगे और डू ब्लॉक को के अंदर एरर्स को पकड़ने के लिए कैच ब्लॉक को यूज़ करेंगे और यहाँ पे अगर कोई एरर आती है तो इसका मतलब है यहाँ पे हम एरर मैसेज जो है वो प्रिंट करवाएंगे। तो डू ब्लॉक में बेसिकली हम जो डेटा हमारा यूआरएल के थ्रू रिसीव हुआ है उसकी डिकोडिंग करेंगे और अगर कोई एरर आती है तो हमें पता चल पाएगा कि जो एरर है वो डिकोडिंग वक्त आई है। और इसको मैं इस तरीके से स्ट्रिंग इंटरपोलेशन के थ्रू एरर को प्रिंट करवाऊंगा। अब डू के अंदर करना क्या है, हमने सी लिस्ट के अंदर जो डिकोडेड जो डेटा है वो यहाँ पे लेके आना है जेसन डिकोडर के थ्रू। और यहाँ पे अब हम स्क्वायर ब्रैकेट्स को यूज़ करेंगे, कंट्री लिस्ट हमारी स्ट्रक्चर और स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर डॉट सेल्फ फ्रॉम डेटा, जो डेटा हमें यहाँ पे गार्ड स्टेटमेंट के थ्रू जो है वो रिसीव हुआ है। अब हमने इस डू स्टेटमेंट यहाँ पे ख़त्म हो रही है, डू के बाद कैच, कैच के बाद हमने यहाँ पे जो अपना ओरिजिनल यहाँ पे ब्लैंक एरे थी ये वाली, इसमें डेटा अब लेके आना है ताकि इसको हम TableView के अंदर जो है वो यूज़ कर पाएँ। तो यहाँ पे लिखेंगे self dot country data equal to C list. और यहाँ तक हमारी coding जो है वो हो चुकी है। अब हमने टेबल को इम्प्लीमेंट करने के लिए कोड लिखना है, तो काफ़ी बार मैं video tutorials अपने चैनल के ऊपर अपलोड कर चुका हूँ कि कैसे TableView को हम जो है वो इम्प्लीमेंट करते हैं। तो उसके लिए सबसे लास्ट में जहाँ पे आपका पूरे का पूरा ये जो क्लास है वो ख़त्म हो रही है, उसके बाद आपने यूज़ करनी है एक्सटेंशन व्यू कंट्रोलर, और यहाँ पे दो प्रोटोकॉल यूज़ करेंगे, U I TableView delegate, U I TableView data source. तो मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि जब भी आपने प्रोटोकॉल्स को यूज़ करना है तो उनको कंफर्म करने के लिए, उनके ऊपर खरा उतरने के लिए आपको उनके जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो कोड करने पड़ते हैं। तो मैं जैसे ही फिक्स पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे जो कंपलसरी मेथड है उनका जो स्केलेटन है वो यहाँ पे बन चुका है। अगर आप इनके अलावा कोई और भी प्रोटोकॉल के रिलेटेड मेथड है उसको इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो आप उसे कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो मेथड है TableView नाम का फंक्शन, उसमें है नंबर ऑफ रोज़ जो हैं वो सेक्शन के अंदर कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे जो हमारी कंट्री डेटा वाली एरे थी उसमें जितने नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं उतनी नंबर ऑफ रोज़ जो हैं वो हमारी TableView के अंदर जो है वो होंगी।
अब सेकंड फंक्शन है TableView का ही, जिसमें पैरामीटर है सेल्फ और रो एट। तो इसमें हम ऐसा कोड इम्प्लीमेंट करेंगे जिसके थ्रू जो डेटा है उसको हम TableView के सेल्स के अंदर जो है वो डिस्प्ले करवा पाएँ। तो कोड लिखते हैं let cell equal to my TableView dot dequeue reusable cell, identifier में लिखेंगे सेल, फॉर में इंडेक्स पाथ, और अब आप कहेंगे यहाँ पे आइडेंटिफायर सेल कहाँ से आया। तो मैं एक बार फिर से आपको रिमाइंड करवा देता हूँ कि जब मैंने TableView के अंदर सेल को कॉन्फ़िगर किया था तो यहाँ पे आइडेंटिफायर का जो नेम था वो मैंने लिया था सेल। तो सेम नेम अब मैंने coding के अंदर यहाँ पे यूज़ किया है, तो आपने भी ये जो है वो ध्यान में रखना है। अब हम सेल के थ्रू उसकी जो बाय डिफ़ॉल्ट टेक्स्ट लेबल है उसको यहाँ पे आ, असेस करेंगे, उसकी टेक्स्ट प्रॉपर्टी को सेट करेंगे, डेटा कहाँ से आएगा। तो अब आप देख सकते हैं डेटा मैंने कॉन्कैटिनेट किया है। एक तो मैंने रो नंबर डिस्प्ले करवाया है जो कि वन से शुरू होता है, और बाय डिफ़ॉल्ट TableView के अंदर जो रो है वो ज़ीरो से शुरू होती है, मगर हम प्लस वन करके चलेंगे। और साथ में जो डेटा यहाँ से डिकोड हुआ है कनाडा, चाइना, फ्रांस, उसी डेटा को हमने यहाँ पे जो है वो डिस्प्ले करवाया हुआ है सेल बाय सेल। तो उसके लिए मैं यहाँ पे स्ट्रिंग इंटरपोलेशन यूज़ करूँगा। तो सबसे पहले नंबरिंग प्रिंट करवाने के लिए इंडेक्स पाथ डॉट रो, क्योंकि ज़ीरो से शुरू होता है, प्लस वन करेंगे। अब हमने आ, यहाँ पे करना क्या है, इसको प्लस वन अंदर ही कर देते हैं, प्लस वन। अब हमने साथ में डॉट अटैच करना और फिर से एक और डेटा हम यूज़ करेंगे, कंट्री का नेम। वो कहाँ से आएगा, कंट्री डेटा में से आएगा। कौन सा element, index path dot row, कौन सा एट्रीब्यूट, कंट्री नेम, इस तरीके से। और यहाँ पे रिटर्न करेंगे सेल। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने जो कोड है वो प्रॉपरली जो है वो कर दिया है। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके यहाँ तक coding जो है वो इसकी नोट डाउन कर सकते हैं, या फिर बाकी coding जो है वो आप यहाँ से लेके यहाँ तक जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं। तो अब यहाँ तक जो coding है वो नोट डाउन कर सकते हैं। तो चलिए अब हमने एक कॉन्फ़िगरेशन और करनी है। उससे पहले यहाँ पे जो फेच डेटा वाला मेथड है इसको यहाँ पे हम कॉल करेंगे व्यू did load के अंदर। और क्योंकि TableView को हमने रिफ्रेश करवाना है तो उसके लिए यहाँ पे self dot country data is equal to C list के बाद हम डिस्पैच क्यू को यूज़ करेंगे, क्योंकि जो कंप्लीशन हैंडलर के थ्रू जो जेसन को असेस करने वाला थ्रेड है वो कोई और है, इसलिए हमें जिस जब भी यूआई एलिमेंट्स में हम चेंजेस करना चाहते हैं iOS Application के अंदर तो हमें मेन थ्रेड में जाना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे मेन थ्रेड को यूज़ करूँगा एसिंक के थ्रू और यहाँ पे self dot my TableView dot इसे सिंपली रीलोड करूँगा। तो ये भी आप अब जो coding नोट डाउन की है उसमें ऐड ऑन कर लें। इसको मैं सेव करता हूँ। अब Application Transport Security वाली जो सेटिंग है ये वाली, इसको हमने कॉन्फ़िगर करना है। तो info dot plist में जाएंगे, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे सबसे लास्ट में और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे ऐप ट्रांसपोर्ट सिक्योरिटी सेटिंग। बाहर कहीं पे अभी अब क्लिक करेंगे और इस एरो की जो डायरेक्शन है वो नीचे की तरफ करने के लिए इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब आप देख सकते हैं एरो की जो डायरेक्शन है वो नीचे की तरफ हो चुकी है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब फिर से इस प्लस के ऊपर क्लिक करेंगे, अलो आर्बिट्री लोड वाली ऑप्शन को यहाँ पे हम करेंगे कॉन्फ़िगर यस। चलिए अब मेरी ATS वाली जो यहाँ पे आ, जो कॉन्फ़िगरेशन है वो हो चुकी है। अब मैं इस ऐप को यहाँ पे बंद कर देता हूँ और अपनी जो नई ऐप है जो मैंने आपको डेवलप करनी बताई है उसको बिल्ड एंड रन करके देखते हैं क्या ये प्रॉपरली वर्क कर पाती है सिमुलेटर के अंदर। तो सबसे पहले ऐप जो है वो विदाउट एनी एरर जो इसका बिल्ड है वो सक्सीड हो चुका है, ऐप बन चुकी है। अब देखते हैं यहाँ पे आउटपुट किस तरीके से निकल के आती है। तो डेटा जो आप देख सकते हैं प्रॉपरली TableView में डिस्प्ले हो चुका है, मगर एक जो ऊपर यहाँ पे टाइटल बार थी नेविगेशन कंट्रोलर के थ्रू वो ऐड करनी हमने मिस कर दी है। तो चलिए उसको भी कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। तो उसके लिए इस डॉट को सिलेक्ट करेंगे। <clears throat> अब हमने यहाँ पे क्लिक करना है एम्बेड पे और यहाँ से हमने सेलेक्ट करना है नेविगेशन कंट्रोलर। तो नेविगेशन कंट्रोलर जो है वो मेरा ऐड हो चुका है एप्लीकेशन के अंदर। इसको अब थोड़ा सा नीचे लेके आएंगे बिल्कुल पैरेलल। <clears throat> अब आपने यहाँ पे क्लिक करना है ऊपर टाइटल बार पे और यहाँ पे नेम प्रोवाइड करना है जो भी आप लिखना चाहते हैं, कंट्रीज नेम। और अब मैं फिर से एप्लीकेशन को सेव करता हूँ और इसे रन करता हूँ और अब आउटपुट देखेंगे आप सिमिलर टू प्रीवियस एप्लीकेशन जो है वो हो चुकी है। फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की एग्जांपल। आपने देखा कैसे इस JSON data को हमने किस तरीके से और इस TableView के अंदर डिस्प्ले करवाया। और इसी एप्लीकेशन की रेफरेंस के साथ आप न्यूज़ के रिलेटेड जो एप्लीकेशन है वो डेवलप कर सकते हैं। आने वाले दिनों में मैं जो कस्टम TableView है उसमें इमेजेस एंड डेटा दोनों कैसे हमने इनकॉर्पोरेट करने हैं वो भी आपको बताऊंगा। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो जल्दी से इसे लाइक कीजिए। अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही हम कोई नई वीडियो इस चैनल के ऊपर अपलोड करें तो उसका जो नोटिफिकेशन है उसी टाइम पे आप आपके पास पहुंच पाए। चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, programming सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तो तब के लिए बाय बाय।